दोस्तों बात करें तो यहाँ पे लग रहा है कि फाइव जी आपको देखने को मिलेगा बहुत ही जल्दी, क्योंकि अब हमें पता चल गया कि एग्जैक्टली इंडिया में फाइव जी की स्टेट क्या है, कब ऑक्शन होने वाला है, किन शहरों में पहले आएगा, पैन इंडिया कब देखने को मिलेगा और यहाँ तक कि फाइव जी के कौन से बैंड्स भी आने वाले हैं, इसके बारे में भी काफी सारी चीजें आइडिया लग चुका है। तो चलिए आज इस वीडियो के अंदर इसी के बारे में बात करते हैं, सब कुछ पता लगाने वाले हैं। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो क्या कर रहे हो यार, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते, करो सब्सक्राइब। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आखिर इंडिया में एग्जैक्टली स्टेट क्या है फाइव जी की अभी इस समय। देखो अभी जब बजट ट्वेंटी ट्वेंटी टू आया था तो उससे कंफर्म हो गया कि फाइव जी का जो स्पेक्ट्रम का जो ऑक्शन है वो मार्च के बाद अप्रैल तक यहाँ पे परफॉर्म किया जाएगा। बिल्कुल जहां पे इतनी भी इंडिया की टेलीकॉम कंपनी है वो यहाँ पे ऑक्शन में पार्टिसिपेट लेंगी, उन्हें स्पेक्ट्रम मिलेगा, उसके बाद यहाँ पे वो रोल आउट कर सकते हैं। और इसके साथ ही रोल आउट की डेट का भी एक आइडिया मिल गया। जो थर्टीन सिटीज के बारे में पहले पता चला था ना कि ये जो तेरह बड़े शहर है वहां पे सबसे पहले फाइव जी आपको देखने को मिलेगा, तो उन कुछ शहरों में सितंबर से लेकर अक्टूबर के बीच इंडिया में फाइव जी के दर्शन आपको देखने को मिलेंगे। बिल्कुल अभी सब जो बड़े शहर होंगे थर्टीन सिटीज, उसमें भी हो सकता है कुछ सिलेक्टिव एरियाज को यहाँ पे इनिशियली फाइव जी बनाया जाए। लेकिन वहीं बात करें पूरे पैन इंडिया को फाइव जी बनाने की, तो यहाँ पे बोला गया है कि ये काम होगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से पहले तो आप समझ नहीं सकते कि अगर आप इन बड़े शहरों में नहीं रहते हो, उन थर्टीन सिटीज के अलावा कहीं और रहते हो, तो शायद आपको यहाँ पे फाइव जी देखने को ना मिले। लेकिन पैन इंडिया जो है ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से ही आपको देखने को मिलेगा, जहां पे मेजोरिटी इंडिया को यहाँ पे कवर किया जाएगा। ये एक चीज है। और इसी के साथ ही वोडाफोन आइडिया भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करेगी, एयरटेल भी पार्टिसिपेट करेगी, जियो पार्टिसिपेट करेगी और इन सबका फाइव जी का अलग रूप से रोल आउट होगा। हालांकि अभी हमें पता नहीं कि फाइव जी के प्लान्स क्या होंगे, ऑफर्स क्या होंगे, चीजें क्या देखने को मिलेंगी। जब फाइव जी एक बार रोल आउट हो जाएगा उसके बाद ही चीज कंफर्म होगी। तो कहने का मतलब है कि अगर आपने पास में कोई फाइव जी फोन रखा है तो उसके अंदर आप यहाँ पे फोर जी को ही यूज करते रहिए, अभी आप फाइव जी का इंतजार कीजिए। लेकिन अभी अगर आप कोई फाइव जी फोन लेने वाले हैं तो मेरे हिसाब से it is the right time कि यहाँ पे अब आप एक फोर जी फोन को छोड़ के फाइव जी फोन के ऊपर जा सकते हैं। और अगर आप कुछ साल तक यूज करने वाले तो डेफिनेटली आप एक ऐसा फोन लीजिए जिसके अंदर मल्टीपल फाइव जी बैंड का सपोर्ट हो। और अगर हम यहाँ पे फाइव जी Bands के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं क्लियर कर देता हूँ कि इंडिया में इस समय बात की जाए तो एक जो फाइव जी बैंड जो है कंफर्म हो रखा है वो है N seventy eight. N seventy eight most popular five G band है। काफी सारे फोन्स मैंने ऐसे देखे जिनके अंदर आपको सिंगल फाइव जी बैंड देखने को मिलता है एन सेवेंटी एट वाला। लेकिन एक बात बता सकता हूँ, एन सेवेंटी एट एक मिड बैंड फ्रीक्वेंसी के साथ आता है और इंडिया में जब स्पेक्ट्रम ऑक्शन होगा तो जो लो बैंड और जो मिड बैंड होगा ना उसी के ऊपर ही अभी काम होगा। अभी मिलीमीटर वेव वाले के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं हुआ है कि वो ऑक्शन में आएगा नहीं आएगा। हालांकि जो बड़ी बड़ी कंपनीज है जो अपने स्पीड टेस्ट शो करती हैं कि हमारे फोन के अंदर one G B P S, two G B P S की स्पीड आ गई है, ये मिलीमीटर वेव का यूज करके किया जाता है। और मिलीमीटर वेव अभी ऑक्शन में आएगा तो उसकी कोई गारंटी नहीं है। और हालांकि इंडिया में फोन्स भी देखने को नहीं मिलते जिनमें आपको मिलीमीटर वेव फाइव जी का सपोर्ट है, इसलिए मिड बैंड और लो बैंड फाइव जी को यहाँ पे फिक्स कर रखा गया है। इवन जो फ्रीक्वेंसीज जो इनिशियली अभी डिसाइडेड है जो ऑक्शन में जाएंगी।
यहाँ तक की बात करें अगर मिड बैंड का है एन सेवेंटी एट, तो मेजॉरिटी फोन जिनके ऊपर टेस्टिंग हुई है जिस फाइव जी बैंड के ऊपर वो भी एन सेवेंटी एट है। इवन कुछ वन प्लस एट और एट प्रो के ऊपर भी टेस्टिंग हुई थी जो कि सिर्फ एन सेवेंटी एट बैंड को सपोर्ट करते हैं, और वहां पर भी एयरटेल वालों ने फाइव जी को इसी बैंड के ऊपर टेस्ट किया था। तो डेफिनेटली ये बैंड मेजॉरिटी फोन्स में आता है, तो मेजॉरिटी फोन्स जो वो यहाँ पे फाइव जी का यूज़ कर लेंगे, ये एक अच्छी बात है यहाँ पे। लेकिन एक बैंड होना ही काफ़ी नहीं रहता, अगर मल्टीपल बैंड्स रहेंगे तो आपको बेटर कनेक्टिविटी मिलेगी फाइव जी के अंदर, हो सकता है बेटर स्पीड्स मिले। एक बैंड के ऊपर अगर सभी लोग एक साथ आ गए तो हो सकता है चीज़ें ऊपर नीचे हो जाए। और जो बैंड की कहानी होती है वो भी हमें ऐसे पता चली थी, जो जियो होता है उसका जो जियो फोन फाइव जी है वो यहाँ पे लीक हुआ था और उसके फाइव जी बैंड के बारे में पता चल गया कि वो लो बैंड और मिड बैंड को कवर करेगा, और वहाँ भी N seventy eight band common था। तो देख के लगता है कि एन सेवेंटी एट वाले फोन्स भी यहाँ पे फाइव जी को एंजॉय कर पाएंगे। बस ऐसा हो सकता है कि कनेक्टिविटी उन फोन्स में ज़्यादा देखने को मिले जिनमें आपको मेजोरिटी फाइव जी बैंड का सपोर्ट है। अब बात करते हैं इंडिया में फ़ोन कौन सा लेना चाहिए जिसके अंदर अच्छा सपोर्ट है। देखो जिसके अंदर लो बैंड का सपोर्ट है, N three, N four, N five ऐसे बैंड आते हैं, एन फोर्टी वन आता है, एन सेवेंटी एट आता है। कुल मिला के सात से ज़्यादा अगर फाइव जी बैंड है तो आप एक सेफ साइड में रहते हो। लेकिन अगर आपके फ़ोन के अंदर दस, बारह, तेरह फाइव जी बैंड है तो क्या यूजफुल है? क्योंकि बात की जाए तो इतने सारे फाइव जी बैंड इंडिया में इंप्लीमेंट नहीं होंगे और मेजोरिटी यहाँ पे यूजलेस रह जाएंगे। लेकिन एक केस के अंदर ये चीज़ यहाँ पे काम कर सकती है, जब आप इंडिया के बाहर कहीं दूसरी कंट्री में ट्रेवल करो और वहाँ पे फाइव जी यूज़ करना है तो उन कुछ केसेस के अंदर ये चीज़ यहाँ पे बेनिफिशियल हो सकती है। मोटोरोला के कुछ फोन्स है जो कि इंडिया के बाहर लोगों ने बाहर यूज़ करे, मल्टीपल फाइव जी बैंड्स के साथ थे, इसलिए बाहर वो फाइव जी का यूज़ कर पाए। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे जो अभी इस समय यहाँ चल रही हैं। तो ये कहानी रहती है फाइव जी बैंड की, और मेजोरिटी जो फाइव जी फोन्स है वो यहाँ पे कंपैटिबल होने वाले अभी जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आई है। इसके साथ ही बात करें तो वोडाफोन आइडिया और एयरटेल जो है ये यहाँ पे ये फोर जी का जो डायनामिक स्पेक्ट्रम शेयरिंग होती है उसका यूज़ करके फाइव जी को इम्प्लाई करेंगे। कहने का मतलब है कि जियो भी इस रेस में और सभी लोग हैं, और जो इनका एग्जिस्टिंग फोर जी वाला नेटवर्क है वहाँ पे लोग क्या करेंगे, सिर्फ एक सिंगल कार्ड को रिप्लेस करना है और उसकी जगह कार्ड नया लगाना है। तो करंट जो फोर जी का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसी का ही यूज़ करके लोग फाइव जी यूज़ करेंगे, और ये non stand alone based five G network होगा। और हाँ, इंडिया में जो हम जो इनिशियली जो नेटवर्क देखने वाले हैं वो non stand alone five G network होगा। Stand alone five G network आने में टाइम लगेगा, क्योंकि जितने भी स्पीड टेस्ट वगैरह आपने देखे हैं वो मेजोरिटी यहाँ पे स्टैंड अलोन नेटवर्क पे किए गए थे, कुछ एन एस ए वगैरह पे किए गए थे। लेकिन अभी आपको ये कहानी देखने को मिलेगी कि करंट फोर जी नेटवर्क का यूज करके फाइव जी देखने को मिले, और हो सकता है कि अगर आप कोई बहुत ही ज्यादा स्पीड में बम्प एक्सपेक्ट कर रहे थे तो वो शायद चीज अभी आपको देखने को ना मिले। इसके साथ ही बात करें फाइव जी स्पीड की तो मिड बैंड लो बैंड में आने वाला है, तो डेफिनेटली आप ऐसी स्पीड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वन जी बी पी एस के ऊपर जाएगा। अभी जियो ने रिसेंटली टेस्ट किया था तो वहां पे four hundred M B P S के अराउंड उनकी स्पीड आई थी। मेरे को लगता है कि ये कुछ रियलिस्टिक स्पीड्स होंगी जो आपको टॉप पीक स्पीड देखने को मिलेगी आइडियल कंडीशन में।
बाकी मेजोरिटी केसेस में सौ एम बी पी एस या हो सकता है सौ एम बी पी एस से थोड़ी सी कम देखने को मिले। लेकिन यहाँ पे बात है कि मोबाइल फोन कंपनीज अगर अपने हार्डवेयर को अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज करें इंडिया के फाइव जी नेटवर्क से तो बेटर यूटिलाइज करेंगी और आपको बेटर स्पीड देखने को मिलेंगी। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि फाइव जी तो काफ़ी सारे फोन्स में चल जाएगा, लेकिन हो सकता है कि जो बेटर स्पीड्स होती हैं वो आपको जो नए फाइव जी फोन्स आ रहे हैं उनके साथ ही देखने को मिले, क्योंकि उनका फाइव जी नेटवर्क यहाँ पे ज़्यादा ऑप्टिमाइज हो। और अगर हम यहाँ पे फाइव जी फोन्स के बारे में बात कर रहे हैं तो एक इंपॉर्टेंट बात यह कि फाइव जी फोन्स अभी जो आ रहे हैं इंडिया में उनकी कीमत अभी थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन धीरे धीरे चीज़ कम होने वाली है। रियलमी ने बोला है कि उनके अब जो भी फ़ोन पंद्रह हज़ार रुपये के ऊपर आएंगे, जिनका बेस मॉडल की कीमत पंद्रह हज़ार से ज़्यादा रहेगी, उन फोन्स के अंदर फाइव जी आपको बाय डिफॉल्ट देखने को मिलेगा और एक फाइव जी एक मेन स्ट्रीम चीज़ हो जाएगी। बिल्कुल अब तो बीस हज़ार के ऊपर के फोर जी फोन्स भी देखने को नहीं मिलते, फाइव जी का स्टैंडर्ड बन चुका है और यही स्टैंडर्ड दो हज़ार बाईस के एंड तक दस हज़ार के ऊपर सेगमेंट में पहुंच जाएगा। और इस सेगमेंट को यहाँ पे जियो ला सकती है। हो सकता है जियो फोन फाइव जी है ये तभी आपको इंडिया में देखने को मिले जब इंडिया में जियो का जो फाइव जी होता है वो यहाँ पर रोल आउट होने वाला हो और उसके बाद यहाँ पे जियो वाले जो है वो अपने फाइव जी फोन बेचे, ताकि ज्यादा से ज्यादा जो लोग हैं वो उनका फोन यूज करके फाइव जी को यहाँ पे यूज करें। ये एक सिंपल सी वैसी स्ट्रेटेजी है। जब मेजरली जियो आने वाला था उसने लाइफ के फोन निकाल लेते ताकि लाइफ के फोन यूज करके लोग फोर जी को टेस्ट करें और बाद में दूसरी कंपनीज भी सस्ते फोर जी फोन्स निकालें। सेम कहानी ये लोग फाइव जी के साथ भी करने वाले हैं। अब देखते हैं किस टाइप के फोन्स रहते, क्या चीजें रहती है। इसके साथ ही एक काफी इंटरेस्टिंग बात ये पता चली कि फाइव जी सिर्फ है ना सिर्फ बड़े शहरों तक लिमिटेड नहीं रहेगा। हमें पता चला कि जो विलेजेस रहती वहां पर भी ट्रायल टेस्टिंग वगैरह रखी जा रही है और इंडिया में मेजोरिटी विलेजेस को यहाँ पे फाइव जी करने के बारे में बात चल रही है। यहाँ तक ये भी पता चला है कि अभी बजट के अंदर ये हुआ था कि जो विलेजेस रहेंगी वहां पे ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे जितने भी विलेजेस है वहां पे फाइव जी कनेक्टिविटी और ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी अच्छे से प्रोवाइड की जा सके, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। और इससे इंडिया में अच्छे ट्रू फाइव जी जो रिवोल्यूशन होता है ना वो तब आ सकता है। और डेफिनेटली इसका बेनिफिट ये पड़ेगा कि अभी जब फोर जी स्पीड कम होती है वो भी आपको शायद पहले से ज़्यादा बेटर देखने को मिले, बेटर कवरेज हो। और इसके साथ ही ये भी डिसाइड हुआ है यहाँ पे कि फाइव जी के अंदर पी एल I scheme होगी, जिसके अंदर फाइव जी के जो इक्विपमेंट्स है वो इंडिया में अगर बनाए जाए तो गवर्नमेंट थोड़ी बहुत छूट वगैरह उस पर देगी और कंपनीज को भी थोड़ा सस्ता पड़ेगा बनाना, जिससे made in India five G product थोड़े प्रमोट हो। ऑलरेडी जियो इस चीज़ पे काम कर रहा है। जियो के जितने भी फाइव जी के इक्विपमेंट्स वगैरह हैं वो सब यहाँ पे इंडिया में डिप्लॉय किए जाएंगे, इंडिया में ही बनेंगे और उसके बाद यहाँ पे चीज़ें चलेगी। तो ये भी देख के अच्छा लगा कि इंडिया में अब धीरे धीरे जो फाइव जी आने वाला है उसकी टेक्नोलॉजी भी अगर इंडिया में डेवलप और इंडिया में बने तो वो चीज़ें और बेटर रहती हैं। हालांकि मैन्युफैक्चरिंग वगैरह हो सकती है, लेकिन लग रहा है कि जो आर एन डी और जो पेटेंट्स वगैरह वो जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट वगैरह ना वो ऑलरेडी बाहर हो चुके, बस उस चीज़ को यहाँ पे डिप्लॉय करना है। तो ये एक चीज़ है। इसके साथ ही आखिरी बात यहाँ पे कि अभी खबर आई थी ना कि यू एस ए में जो एयरप्लेन्स है वो फाइव जी नेटवर्क या फाइव जी वेव्स के साथ इंटरफेयर हो रहा है और अब काफी सारे जो प्लेन्स है इंक्लूडिंग एयर इंडिया के वो अब यू एस में नहीं जा पाएंगे क्योंकि वहां पे फाइव जी का डिप्लॉयमेंट है और उनकी एयर वेव्स और जो फाइव जी वेव्स होती है वो थोड़ी मिक्स मैच कर रही है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम इंडिया में नहीं होगी। I T और टेलीकॉम मिनिस्टर ने कंफर्म कर दिया कि इंडिया में जब फाइव जी का यहाँ पर रोल आउट होगा, जो फाइव जी वेव्स यहाँ यूज की जाएंगी, ये कुछ यहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं करेंगे एयरलाइंस के साथ, और एयरप्लेन्स वाली चीज़ यहाँ पे इंडिया में नहीं होने वाली। ये एक काफ़ी बेटर चीज़ है जो यहाँ पे इंडिया में रहेगी। इसके साथ ही बात करें तो ऑब्वियसली अगर आप लोग इंतजार कर रहे थे फाइव जी का तो डेफिनेटली करते रहिए। और अभी जो तेरह बड़े शहर है उनके अंदर फाइव जी आएगा, तो अगर आप उन शहरों में तो यहाँ पे फाइव जी का यूज़ कर पाएंगे। लेकिन इसके अलावा पैन इंडिया में जो फाइव जी है वो शायद आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री यानी कि अगले साल ही आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो ये है पीछे की पूरी कहानी फाइव जी की। अब देखते हैं स्पेक्ट्रम क्या रहता है, कौन सी कंपनी को कौन सा स्पेक्ट्रम मिलता है, कौन से बैंड्स आने वाले हैं। इसके बारे में हम थोड़े समय बाद बात करेंगे जब ऑक्शन हो जाएगा। और स्टे ट्यून फॉर that, आपको उसका भी वीडियो वहां देखने को मिलेगा। और वीडियो अगर वो मिस नहीं करना चाहते तो क्या इंतजार कर रहे हो, लाइक करो वीडियो को, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करो। और बाकी आप लोग क्या लगता है कब तक आ पाएगा इंडिया में फाइव जी, ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.